चीन से शुरू हुआ कोरोना वाइरस का कहर पूरी दुनिया में अभी भी जारी है चीन में कोरोना वाइरस के कुल मामले 8749 हैं वहां कुल मिलाकर 3120 लोगों की मौत हुई है और 78,718 मरीज ठीक भी हुए हैं इटली में अब तक कोरोना वाइरस संक्रिमन के कुल 7,900 मामले सामने आये हैं जबकि इससे मरने वालों के संख्या 463 हो गई है विश्व स्वास्ते संगठन ने कहा है कि दुनिया में अब तक नुवेल कोरोना वाइरस निमोनिया के एक लाग से अधिक मामलों की पूष्टी की गई है चीन से भारत पहुँचे कोरोना वाइरस के अब तक 45 मामले सामने आये हैं इनमें दिल्ली, केरल, यूपी, करनाटक, पंजाब, जमू और कश्मीर से एक-एक मरीज है पिछले दिन छे नई मामले सामने आये इनमें एक-एक मरीज जरनाकुलम, डिल्ली, यूपी, पंजाब, बैंगलोर और जमू से हैं भारत के लिए अच्छी बात ये है कि यहां किसी किम्रित यून नहीं हुई है चार मरीज ठीक हुए है और फिलहाल 41 मरीजों का इलाज चल रहा है केरल में 3 साल के बच्चे को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है कोरोना को लेकर भारत में मीटिंग हो रही है कोरोना वाइरस से बचने के उपायों पर चर्चा हो रही है फिलहाल मीटिंग में जो भी सामने निकल कर आया है वो साफधानी और साफ सफाई अगर लोग अपनी साफ सफाई और संक्रमित लोगों से दूरी बना कर चलेंगे तो कोरोना वाइरस से बचे रहेंगे भारत सरकार ने इसके लिए एडवाइजरी भी जारी की है